नमस्कार नो की नो खबर में आपका स्वागत मेरा हुलो जाब के साथ प्यावे बार ने फिर से मुस्सीबत बढ़ा दी है नदियों का चलस्तर बढ़ गया है नदिया उफान पर है पत्ना में गंगा की गती ने लोगों की दुरगती बढ़ा दी है खर, स्कूल, गली मुहले बार में डूप चुके है लोगों के लिए बांधी बसेरा बन गया है ये रिपोर्ट देखिए घर में पानी स्कूल में पानी सडक पर पानी गली मुहलने में पानी चारो ओर पानी ही पानी बिहार में बार की दस्तक से इसती बिगरने लगी गंगा, गंड़, कोसी और बूरी गंड़क उफान पर पुनपुन सून और क्यूल नदी भी रौद रूप दिखा रही बार की ये तस्वीरे बता रही है कि पानी की प्रचंडता ने कितनी तबाही मचाई खेत, खरिहान, दुकान, मकान, दालान, सब के सब जल समाधी ले चुके हैं लोग बलायन करने पर मजबूर, कोई सड़क पर सो रहा है तो किसी ने बांध को ही बसीरा बना लिया है सबसे ज़ादा खराब इसती पटना की है बिंद टूला में सारे घर पानी में है और लोग परिशानी में मजबूरी ऐसी की लोग मरीन ड्राई पर टेंट बना कर रहने को विवश्च बालवचा के लेके, रहेके नहीं साधन भार हुए सब तर से पानी होगा, बालवचा डूबे से बचा है गंगा की गती पट्टा में कम नहीं हो रही जलस्तर तेजी से बढ़ रहा है लोगों को साबधान करने के लिए भद्र खाज पर देंजर जोन का बोर्ड लगाया गया है किसी के साथ कोई अनहूनी ना हो इसके लिए भद्र खाज जाने वाली सडक को बंद कर दिया गया है क्योंकि यहां गंगा नदी और सडक के दूरी लगभग खत्म हो गई काली खाज से गांदी खाज तक पातवे का काम बंद हो गया है आने जाने का रास्ता जलमग न हो गया है और सीडिया पानी में गायब हो चुकी है पत्ता के ग्रामीन इलाके में तोस्ति और भी जादा भयाबर है पत्वा और दन्यामा प्रखन के कई गाउं में बार का पानी फैल क्या है कटया घाट और स्रिवेनी संगम घाट डूप चुके हैं सड़क के उपर से पानी बै रहा है हजारों एकर खेत में लगी धान की वसल पानी में गोते लगा रही है मनेर के दियारा इलाके में 6 पजायत पूरी तरह से प्रभाविक चिहत्तर, महावी टोला, इस्लाम गंज, हाथी टोला, हल्दी छपरा और रतन टोला का संपर्ख शहर मुख्याले से तूट गया है लोगों का पलायन भी शुरू हो गया है लोग रहात कारे का इंतिजार कर रहे बार प्रभाविक दिलाका घोशित करने के मांग कर रहे है मदद की गुहार लगा रहे है अब देखना होगा कि डूपते को प्रशासन का सहारा कब तक मिलता है दानापूर से अमरजीत शर्मा, पत्ना से शलिंद्र कुमार, विनीता मिश्रा और मनोज सिनहा के साथ बिर रिपोर्ट निउस एटीन पत्ना में गंगा के अलावा दूसरे जिलो में क्यूल, कूसी, पुनपुन और सो नदी भी उपान पर है खेत, खलिहान, दुकान, मकान, दालान, सब जल समाधी ले चुके हैं वैसे तो कहते हैं कि जल ही जीवन है लेकिन इन दिनों बिहार में वही जल जीवन पर भारी पढ़ा है रिपोर्ट देखिए आरा में पिछले चार-पांच दिन से लगतार गंगा नदी का जलस्तर बढ़ रहा है शाहपुर प्रखन के जवनिया गाउं और बढ़हरा प्रखन में माहूली के पास कई गाउं गंगा में बिलीन हो चुके हैं खेतों में लबालब बार का पानी भरा है, फसल तो बरबाद हो ही रहे हैं, जानवरों के चारे पर भी लाले पड़े वे हैं, भूखमरी जैसी इसती बन गई है भागलपुर में हालात और भी जादा भयावा है, सब और प्रखन के मसाड़ू में घर के घर गंगा नदी की आगोश में समा रहे हैं गंगा में गोते लगा रहे पक्के मकानों की ये तस्वीरे लोगों को ढरा रही, पेड, सड़क, जमीन सब गंगा में बै रहे हैं खोन पसीने की महनत से बने आश्याने, पानी की धारा में धारा शाई हो रहे हैं खगरिया नगर परिशत के वाट नमबर 30 में बूरी कंड़क नदी का पानी घर में घुझ गया है बार पेड़ित अपने घरों को छोड़कर सुरक्षित स्थानों पर जा रहे हैं खगरिया के ही परबता में बार से हालात और भी जादा बत्तर हो गया है गोडिया सी हाई स्कूल पूरी तरह डूप चुका है सिक्षक नाव के सहारे स्कूल पहुँचते हैं सिक्षिकों को आने जाने में बहुत परिशानी हो रही है मुंगेर के हेरू दियारा इलाके में मिडल स्कूल भी डूप गया है विद्याले में तीन फीट पानी जमा है बच्चों को लेकर किसी बड़े खत्रे की आशंका जताई जा रही है सिक्षक और स्कूल के हेड़मास्टर सडख किनारे डेरा डाले वे हैं क्योंकि परिक्षा के कारण स्कूल आना इनकी मजबूरी बन गई है भारी बारिश के कारण कैमूर से निकलने वाली पहारी नदिया भी उफान पर है जिन ज़र्नों में लोग नहाते वे आनंद लेते थे आज वहां खत्रे की घंटी बज रही है ज़र्ने की एक खुबसूरत तस्वीरें दिखने में आकरशक तो लग रही है लेकिन इनके पास जाना मौत को दावत देने के बराबर है लोग इसमें जाने की सोच भी नहीं सकते क्योंकि पानी का बहाव इतना तेज है कि एधारा ना जाने कितनी जिन्दगियां समीट लेगी वैसे तो कहते हैं कि जल ही जीवन है लेकिन कभी कभी ये जल जीवन पर ही भारी पड़ जाते हैं हर साल बिहार को ऐसी ही बिभेशिका का सामना करना पड़ता है जब बारिश के बाद बार मुसीबत पन कराती है आरा से चंदन, भागलपूर से आशीश रंजन, खगड़िया से दिगवजय, मुंगेर से अरोंड शर्मा और कैमूर से अभिनव सिंग के साथ विर रिपोर्ट नीउज एटीन भागलपूर में गंगा डराने लगी है एक बार फिर से गंगा ने रौत रूप धारन कर लिया है बीते चौबिस घंटे में गंगा के जलस्तर में बेतहाशा बढ़ोतरी हुई है भागलपूर में गंगा खत्रे के निशान से 25 सिंटीमीटर उपर बह रही है जिस तरह से लगतार गंगा का जलस्तर बढ़ रहा है ऐसे में निचले इलाकों में बाढ़ का खत्रा मंडराने लगा है गंगा के बढ़ते जलस्तर को देखते हुए जला प्रशासन के साथ बाढ़ नियंत्रन और जलसन साधन विभाग अलर्ट मोड में है और अधिक जानकारी दे रहे हैं समबाददाता विकास कुमार सेंग एक बार फिर से गंगा ने विक्राल रुखधारन कर लिया है बीते 24 घंटे में गंगा के जलस्तर में 20 सेंटीमीटर की बढ़ होतरी हुई है तस्बीरों में साप तरपर आप देख सकतें कि किस तरह से गंगा का रौध रूप एक बार फिर से भागलपूर में देखने को मिल रहा है साथ ही साथ, जिस तरह से गंगा का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है, ऐसे में भागलपूर जिला प्रसासन के साथ, जो बाड नियंतरन परमंडल की team है और जो जल संसाधन विभाग की team है, वो अलत मोड में जिला प्रसासन की और से यलो हलर जो है वो जारी किया गया है लगातार जिस तरह से गंगा का जलस्तर बढ़ रहा है तो ऐसे में भागलपूर के नीचले इल्याकों में एक बार फिर से बाढ़ का खत्रा जो है वो मंडराने लगा है ऐसे में भागलपूर जिला पर सासन की ओर से पूरी तरह से एहतियात बरती जा र और गंगा जो है भागलपूर में खत्रे के निशान से 25 सेंटीमीटर उपर बह रही है ऐसे में जिस तरह से लगातार गंगा का जलस्तर बढ़ रहा है तो ऐसे में नीचले इलाकों में एक बार फिर से वाड का खत्रा मंडराने लगा है विकास कुमार सिंग नियोजटीन खत्रे के निशान से 25 सेंटीमीटर उपर पहुँच गई है जिस कारण सिले में पानी घुसने से तबाही मच गई है मुंगेर सदर और बरियारपूर प्रखंड के कई गाउं में पानी घुस गया है हालात यह है कि गाउं के लोग दूसरी जगा पलायन करने के लिए कर दिया है ग्रामिलों के मताबिक गंगा का चलस्तर अचानकी तेजी से बढ़ गया है साथी ट्यम के मताबिक सलाप्रशासन इसके लिए पूरी तरफ से तयार है चाए मुखिया हो चावाड हो कोई भी अभी तक हमारे पास नहीं पहुचा है हम आप सबसे यही अनरोध है जो भी है उनको हम कहते है कि हमारा सुरक्षित आकर केग देखिए हमारा क्या गति है हमारे गाओं का परिवार का बाल का बच्चा का और कोई चीज का क्या परिशानी है आकर केग देखें रहे कर तो इस्तिथी बहुत गंभीर है घर्द वारर में जाने आने में दिक्कत हो रही है तो आप सुचिंदर घर से निकल रहा है आने बाने पाने तीने का भी दिक्कत हो रहा हूने जा रहा है लेकि इसमें कोई दो मत नहीं है कि जी इस्तर में गड्वी है और लगातार गड्वीड हो रही है तो हमारे जो भी प्रभावित अंचल है चाहे वो सदर्न अंचल हो चाहे बर्यारपुर हो और बहुत जो जो जमालपूर अंचल के भी कुछ भागं प्रुछें favorites जिस्थी है, जिसक haw लोग सुकति네ह67ah राह रहा है और जहां पर भी नाव की डिमांड की जा रही है तो सभी जैगा पर नाव अध्व कुराइ जा रही है, और। पर हम लोग की नियाह है जो इस्थानी जन्तिती हैं तब इस हम लोग संपर्क में हैं और जो भी आवस्थक वोस्ता हैं पर सासंत तयारी पर है अलर्ट पर है हम लोग देख रहे हैं किंद्रेजाच एजन्सी डी ने पुंच कुमार सिंग नाम के माफिया को गिरफ्तार किया है बड़ी खबर बिहार जार्खंड का शर्चित बालू और कोल माइनिंग माफिया पुंच कुमार सिंग है बता दे कि ईजी की पटना सोनल ओफिस की ओर से आरूपी की गरफ्तारी की गई शार्खंड से लेकर बिहार तक बालू कोला और शराब का अवैद कारोबार भैला हुआ है और इस कारोबार में आरूपी शामिल रहा है करीद 210 करोड से जाला के मने लॉंटरिंग मामले में तरश हुए केस में गरफ्तारी की गई है चार्खंड के धनबाद इलाके का रहने वाला या आरूपी आईएस संजीव हंस के घष्टा 4 से जड़ी रोज से नई नई कहानी सामने आ रही है पीडी सुत्रों के हवाले से एक खबर है कि आईएस संजीव हंस ने मुहाली और कसौली में बेनामी संपती खरीदी मुहाली और कसौली में चार आलिशान विला का कुलासा हुआ है वहीं पंचाब के मुहाली में समीन का बड़ा प्लॉट भी खरीदी की गई है पंचकुला में 92.50 लाक में संपती खरीदी गई थी साल 2020 में कमल कांत गुपता के नाम पर संपती खरीदी गई थी जिसके राश्वी का भुकतान संजीव हंस की पतनी ने किया था बता दे कि संजीव हंस और उनके फिशनेस पार्टनर पुर्विधायक गुलाब 11 समेर 14 लोगों के खलाब एफाईयार स्वेशल विजलेंस यूनिट ने दर्च किया है इफाईयार में खुलासा हुआ है कि संजीव हंस ने प्रिपेड मीटर लगाने वाली एक कमपनी को काम देने के बदले घूस के तौर पर एक मरसेडिश कार लिया था जिससे इन्होंने अपने साले गुरपल तेज सिंग के दोस्त तरूंग रागाओ के नाम से रजिस्टर करवाया था संजीव हंस के पास से 70 लाख रुपे मुले की जो 15 घडियां चब्त की गई थी इसके बारे में संजीव हंस ने पूस्ताज में बताया कि विभिन कंपनियों ने इन्हें कॉर्प्रेट गिफ्ट के तौर पर दी है अबर सीता मड़िसे है जानसला जेडियों की महिलासला देक्ष के साथ नकेवल मार पीट की गई बलकि चपल की माला पहना कर सडक वर्प्माया दे गिया घटना ब्यारगनिया की है महिलासला देक्ष की हालत गंफीर है और पिचाई की वज़से वो कुछ बोलने के सती में नहीं है बताय चारा है कि बुदवार शाम पार्टी का कारकरम था जिसमें महिलासल की अदेक्ष को नहीं बुलाया गया था इसी को लेकर विवाद बढ़ा था जिसमें वाड आयुक्त संजय पटेल से उनकी नोगजोख हुई इस घटना के बाद राचनितिक महकमे में हडकंप मचा है अधर दर्भंगार से चाहिक शाती ठग पुलिस स्वाला बनकर गाड़ी चेकिंग का जासा देकर दोई वक्स से उनकी गाड़ी ठग कर फरार हो गया ठगों की तस्वीर सिस्टीवी में कैद हो गई आप पुलिस सिस्टीवी के आधार पर ठग की तलाश में जुट गई है घटना विश्य विद्याले थाना के बाग मोड बेला गुम्टी के पास की है चाहां फ़र्ची दारोगा गाड़ी चेकिंग कर रहा बेला गुम्टी के चेकिंग कर रहा है चेकिंग पे अकेले था वो आया गारी डचाह भी निकाल लिया और भॉला की पेपर देखाओ इस सोरेटस पेपर लिखा है तो गोला की आरसी देखरी निये कि आओ हम आरसी के लिए चले गए, फोन कर रहे थे दोस्कों, तब तक मेरे साथ जो लरका था उसको बैठा के ले गया, और इंवर्सिटी होस्तिजों के बास उसको बैठा के चला गया, गाड़ी आ रहे उसका प्रिंग वाइल में के, पुलिस भर्थी में था डवल एश्टार था मिलिस के जेज में था और बांकी चेकिंग के जो अनसाधन होते हैं, गाड़ी रहती है, या फिर ट्रॉली रहती है, गाड़ी लोपने के उपकरण रहते हैं, ऐसे कोई उपकरण नहीं थे, लेकिन वो उसके बैकावल में नागरी आ गए प्रियम कुमार देराज प्रभावित डलित बस्ति पहुंचे, उन्होंने बस्ति का दोरा किया, साथी चले हुए घरों को देखा और प्रित लोगों से भी मुलकात की, मंत्री प्रेम कुमार ने कहा, कारवाई हो रही है, और लोग इरफतार भी किये गए हैं, अपराधी बक्षे नहीं जाएंगे अपराधी बक्षे नहीं जाएंगे, जिला प्रसाताने समय रहते हैं, कारवाई की है अगर के, अठाइच लोग इपहियार में नामदर्स किया गया है, पंदर नामदर्स थे लोग थे, मुखबित सही जागर के, अरिश कर लिए गये हैं, आगे और भी कारवाई की जा रही और प्रती व्यक्ति एक लाख पांश जार एक्सोप्रिदास सुप्र के रासी कि जाबते, एक्स परिवार को दिया जा चुका है, तीन परिवार अभी थे नहीं जा करके, उनको भी सहतारा सिदी जाएगी जा करके, प्रसाशन पुरुतर सतरक है जा करके, अजिसर घटना घ करके हैं, जिन लोगर कामी को हाथ में लेका काम किया है, तो खिलाप पुरुतर सतरक है, जिन लोगों के घर चले थे, उन्हें टिये में स्विस सेतन्य प्रशासनी का धिकारियों ने चेक के जरी राशी का वित्रण किया, कुलेक्तिस लोग को चेक की राशी दी गई, सभी पिड़तों को एक लाग पाच हसार एकसो पचीस रुपए दिये गए, साथ ही लोगों के रहने और खाने की भी विवस्ता की गई है, ताकि उन्हें कोई दिक्त ना हो उनको भी 20,000 रुप्या का परवाय कलाब ही हो जिना है, वो भी दे दियाएगा, उसके अलाबे कभी रांतर्ष्टी योजिना कलाब भी उनको दे दियाएगा तिरुपति मंदर के प्रसाद में फिशोयल मिलने की पुष्टी हुई है, अंध्रप्रदेश के मुख्यमंत्री चंदरबाबू नाइडू ने तिरुपति मंदर के प्रसाद में खी की चगा जानवारों की चर्वी मिलाने का आरूप लगाया था, इसके बाद सैंपल अंध्रप्रदेश के सबसे पवित्र स्थल को लेकर के एक बड़ा विबात सामने आया है, तिरुपति मंदर के प्रसाद में घी की जगह जानवरों की चर्वीक इस्तवाल कराने का आरूप खुद मुख्यमंत्री एन चंदरबाबू नाइडू ने आंध्र के पूर्व सिय जगन मोहन रड़ी पर आरोप लगाये था अब दिरुपति के नवेद्यम में बड़ी मिलावट के पूष्टी हुई दिरुपति के लड़ू में जानवरों की चर्वीक पूष्टी की गई दिरुपति के लड़ू में मचली के तेल की भी पूष्टी हुई है जाच रिपोर्ट में लड्डू में मिलावट की पुष्टी की गई नैशनल डेरी डेवलप्मेंट वोड की रिपोर्ट में खुलासा हुआ बता दे की आंदरप्रदेश के सियम चंदरबाबू नाइडू ने ये बेहदी गंभीर आरोप लगाया था जगन मोहन रेड़ी की सरकार की समय मिलावट का ये मामला 2019 से 2024 की बीच का था तीम नाइडू के इस बयान पर जगन मोहन रेड़ी की पार्टी YSRCP ने भी जवाब दिया इसमें कहा गया कि चंदरबाबू नाइडू ने देवियम मंदिर तिरुमाला की पवित्रता और करोणों हिंदू की आस्था को नुकसान पहुँचा कर बहुत बड़ा पाप किया है NDA विधायक दल की बैठक को संबोधित करते हुए पियम चंदरबाबू नाइडू ने दावा किया कि तिरुमाला के प्रसाद नवेद्यम यानि की लड़्डू को घटिया सामगरी से बनाय जाता था घी की जगह पशु की चर्वी का स्तमाल किया जाता था नाइडू ने कहा कि अब शुद्ध घी का स्तमाल किया जा रहा है और मंदिन में हर चीज को सैनिटाइस किया गया है बिरर रिपोर्ट न्यूस एटिम और शले न्यूस एटिम बिहार चार खंट पर खबरें आपके लिए लगतार चारी है